एक आदमी ने अपनी कजन के साथ शादी की और उसके तुरंद बाद उसकी डेथ हो जाती है हमारे मेन कैरेक्टर को लगता है कि उस कजन ने उसे मार डाला पर बाद में उसे उसे प्यार हो गया अब एक्चुल में हुआ क्या था यह हम मूवी में जानेंगे हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको माई कजन रेचर यह 2017 की एक मिस्ट्री रोमांस मूवी एक्स्प्लिन करने वालो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बीना किसी दरीगे एक्स्प्लिन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में कैरिक्टर जिसका नामें फिलिप यह हमें स्टोरी सुना रहा है फिलिप जब बहुत छोटा था तब ही उसके मदर और फादर कुजर गए थे उसका एक कजन था जिसका नाम था एमरोस एमरोस ने उसे छोटे से बड़ा किया था वो उसके लिए फादर की तरह था फिलिप फी सिटी में गया अपनी एजुकेशन कम्पलीट की पर उसे सिटी में रहना अच्छा नहीं लगता था तो एमरोस के बास वो वापस आ गया थोड़े दिनों में एमरोस की तबियत बहुत ही खराब हो गई थी उसका इलाज करने के लिए एक सिटी में वो चला जाता है अब कुछ दिन गुजर चुगे थे और फिलिप को एमरोस का लेटर मिला इस लेटर में लिखा था कि अब उसकी तबियत अच्छी है एमरोस की और एक कजन थी जिसका नाम था रेचल रेचल एक वीड़ो थी उसी के साथ वो रह रहा था ये लेटर जब फिलिप ने अपने लॉयर को सुनाया तो लॉयर बहुत ही इंट्रीक्ट हो गया तो गहता है एमरोस को कभी भी लड़कियों में इंट्रेस नहीं था ये फर्स टाइम उसने किसी लड़की की बारे में बात किया इसी लॉयर के एक बेटी भी है जिसका नाम में लुईस लुईस एक्चुन में फिलिप को बहुत लाइक करती है तो फिलिप को इसके बारे में पता ही नहीं है इसके बाद और एक लेटर आया जिसमें लिखा था कि अब मैं रेचल से शादी करने वाला हूँ इसके बारे में पता चलने के बाद लुईस फिलिप से गहती है तुमें भी अब सेटल होना चाहिए शादी करकर तुम भी खुश रह सकते हो हमेशा की तरफ फिलिप इस बात को इग्नोर कर देता है कुछ दिन गुजर गए और फिलिप को और एक लेटर मिला इसमें एम्रोस ने लिखा था मेरी तबियत बहुत खराब है मैं लेटर लिख पा रहा हूँ क्योंकि रेचल यहां नहीं है वो हमेशा मुझपन नजर रखती है इस लेटर से ओ बता रहा था कि रेचल उसे मारना चाती है इस लेटर से ओ फिलिप को बुलाता है फिलिप भी जल्दी से निकल जाता है वहाँ पोचने पर Ambrose के और एक लॉय रेनाल्डी से उसे पता चला कि Ambrose की डेथ हो चुकी है फिलिप इस पर बहुत जादा गुस्सा हो गया उसे लगता है कि रेचल ने उसे मारा पर रेनाल्डी उसे समझाता है कि Ambrose को brain tumor था अपने लास्ट के दिनों में और कुछ भी बोलता था फिलिप ने रेचल के बारे में पूछा तो रेचल यहाँ से चली जा चुकी थी रेनाल्डी ने फिलिप को death certificate दिखा है जिस पर साफ साफ लिखा था कि Ambrose की death brain tumor की वज़े सुई थी फिलिप इस बात पर believe नहीं करता उसे अब भी लगता है कि रेचल ने उसके कजन को मार डाला फिलिप फिर घर है अपने lawyer से बात करता है उसने Ambrose की will देखी जिसमें लिखा था कि सारी property फिलिप को मिलेगी इसमें रेचल के बारे में कुछ भी लिखा नहीं है फिलिप कहता है कि रेचल ने उसे मारा lawyer कहता है रेचल का उसे मारने के पीछे कोई भी motive नहीं है सारी property तो तुम्हें मिल गई है इस will में और एक शर्थ है कि फिलिप जब 25 अर्सका होगा तभी उसे सारी will मिलेगी तब तक इस पर उनका lawyer नज़र रखेगा इसका नाम है Nick एक दिन फिलिप को रेचल से लेटर मिला वो यहाँ आना जाती थी फिलिप इस बात से बहुत ही डिस्टब हो जाता है वो नर्वस था तो उसके पास Lewis आई हुई थी फिलिप डिसाइड करता है कि रेचल के लिए तो बहुत ही घटिया सा रूम देगा Lewis फिलिप को सपोर्ट करने के लिए साहरा देने के लिए यही रुकने के लिए रेडी थी पर फिलिप उसे जोर से मना कर देता है फिलिप को बाद में अपनी गल्ती रेलाइस हुए उसे सौरी भी कहता है वो थोड़ी देर में घर से बाहर चला गया था और रात में वापस आया तो उसका सर्वंट उसे कहता है कि रेचल अल्रेडी अपने रूम में है रेचल ने अपने खुद के लिए अच्छा सा रूम ले लिया था फिलिप उसे डिनर के लिए लेट करवाने वाला था पर रेचल डिनर करती ही नहीं थोड़ी देर में रेचल ने फिलिप को मैसेज दिया कि अगर उसे मिलना चाहता है तो आकर मिल सकता है रेचल फिलिप को देखकर बहुत ही सप्राइस थी क्योंकि फिलिप और Ambrose ये बहुत से सेम दिखते थे फिलिप ने भी रेचल को जैसे imagine किया था वो वेसी नहीं थी वो बहुत ही beautiful है तो उसे कुछ भी बोलता नहीं रेचल फिलिप को nervous देखकर कहती है अगर तुम जाहो तो smoke कर सकते हो रेचल ने का कि Ambrose ने मुझे इस room के बार में story बताई थी ये actual में तुमारे end का था तुमारी end एक curate के प्यार में पढ़ गई थी जब उसका प्यार success नहीं हो पाया तो बहुत सालों तक उसने कोई भी शादी नहीं की जब वो old हो गई तो फिर से और एक curate के प्यार में पढ़ गई जिस दिन उसकी शादी होई थी उसी राज शौक से उसकी death हो गई थी ये story रेचल ने अभी-भी बनाई तो इस बात पर ये दोनों बहुत अस्ते है रेचल की personality बहुत ही likeable थी वो अगली दिन अपने horse वर बाहर निकलती है अमरो जो भी चीजे करता था जो भी चीजे उसे अच्छी लगती थी ये सब वो try करना चाहती थी फिलिप भी उसके साथ आया ये दोनों साथ गुमते हैं साथ चर्च में जाते हैं तो सारे लोग इन्हें घूर रहे थे फिलिप ने अमने सब फ्रेंड्स वेगरा को बुलाया और जैबे डिनर करते हैं तो रेचल सबसे घुल मिल जाती है सबको बहुत पसंद आई थी डिनर के बाद रेचल ने फिलिप से कहा तुम्हें लुईस से शादी करनी चाहिए जिस तरीके से ओ तुम्हें देखती है उसे साफ साफ पता चलता है कि ओ तुम्हें बहुत लाइक करती है फिलिप कहता है कि मुझे उस सब के बारे में कुछ भी पता नहीं पर मुझे पता है मुझे तुमें देखना बहुत अच्छा लगता है रेचल यहाँ से जाना जाती थी तो फिलिप कहता है कि यही रुख जाओ रेचल का प्लान था कि अलग सिटी में जाएगी वहाँ पर लोग को इटालियन लैंग्वेज की लेसन देगी फिलिप उसे कहता है कि एक वीड़ो के लिए लाइफ बहुत ही डिफिकल्ट होती है तुम यहाँ रह सकती हो इस बात से रेचल बहुत ही हर्ट हो गई वो मानने निवाली थी तो इसके बात फिलिप अपने लॉयर के पास गया उसे कहे कर रेचल को बहुत सारे पैसे दे देता है यहाँ से जाते वक्त लुईस से उसकी बात हुई फिलिप कहता है तुम उस दिन बहुत ही अफसेट थी लुईस कहती है तुमने नोटिस किया तुम तो सिर्फ रेचल में ही गायब थे सबने बात नोटिस की थी कि रेचल तुम्हें मैनूबलेट कर रही है फिलिप इस बात को इग्नोर कर देता है वो जब घर पर आया तो रेचल को उसने जो भी पैसे दिये थे इसी रीसिप्ट उसने उसे दिखाई रेचल इस बात पर गुसा हो जाती है इस तरीके से उसे कोई भी पैसो की ज़रुवत नहीं थी वो गहती कि अगर इसके बारे में किसी को पता चला तो लोग क्या समझेंगे रात में फिलिप फिर से रेचल से मिलने के लिए आया तो रो रही थी फिलिप उसे समझाता है कि अगर एम्परोज जिन्दा होता तो इस सारी चीज़े तुमारी होती ये पैसे रहने के लिए उसे कन्विंस कर देता है रेचल कहती है कि मैं एक्सेप्ट करती हूँ पर यहाँ से चली जाओंगी फिलिप कहता है तुमारा यहाँ रहना मुझे बहुत अच्छा लगता है उसने रेचल को कन्विंस कर दिया कि वह यही रहे इसके बाद फिर रेचल ने घर में बहुत सारे चेंजिस किये थे पास पास जो भी लोग रहते थे अगर उन्हें कोई भी बिमारी हुई तो रेचल उन्हें हेल्प करती थी एक दिन एमरोस से फिलिप को जो भी लेटर मिला था यह लेटर उसने रेचल को दीखाया रेचल कहती है तुम शायद मुझे हेट करते थे फिलिप कहता है कि जब मैं तुम से मिला यह सारी चीज़े देखते देखते रेचल इमोशनल हो गही थी तो फिलिप ने उसे सहरा दिया अब इसके बाद क्रिस्मस का टाइम आ चुका था फिलिप रेचल के लिए एक ठ्री बनवाता है वो अपनी फैमिली ट्रेजरर के पास गया उसकी मदर ने अपने वेडिंग में जो नेगलेस पहना था उसे लेकर आता है रेचल और उसे कहता है कि अब तक तुम 25 येर्स के नहीं हो तुम्हें ओफिशली ये सब नहीं मिला है फिलिप माना नहीं और ये लेकर गया रात में उसने रेचल को गिफ्ट किया रेचल को भी बहुत पसंद आया इसके बाद ये तुनों करीब आकर एक दुसरे को किस कर लेते इनके यहाँ पर आज पार्टी थी फिलिप ने रेचल के लिए जो ट्री बनवाय था ये देखकर रेचल को बहुत अच्छा लगा पार्टी में सारे लोगों ने बहुत एंज्जॉय किया पार्टी में नीक देखता है रेचल के पास फिलिप की मदर का नेकलेस है उसने फिलिप से बात की कहा कि तुम अब तक 25 एयर्स के नहीं हो तुमें नेकलेस रेचल को नहीं दे सकते नीक ने रेचल के अकाउंट्स भी देखे थे जो भी पैसे फिलिप ने रेचल को दिये थे इसमें से बहुत सारे पैसे रेचल ने खर्च कर दिया बाकी पैसे कंट्री के बाहर भी बेज़े है फिलिप कहता है कि रेचल बहुत ही जेनरस है उसने घर में बहुत सारे चेंजेस की है वो लोगों को हेल्प करती है शायद इसी वज़े से सारे पैसे खर्च हो गए उसके आकाउंट में और कुछ पैसे डाल दो निक क्या था कि मैंने रेचल के बारे में और भी इनफॉर्मेशन निका ली उसके फर्स्ट हजबन की डेथ एक फाइट में हुई थी एक और आदमी था जो रेचल को लाइक करता था उन दोनों में ही फाइट हुई थी फिलिप को इस सारी बातों पर बिलिव नहीं होता रेचल को थोड़ी दिर में पता चला कि इस नेगलेश की वज़े से इन दोनों में फाइट हो रही है तो वो जाकर इस नेगलेश निक को दे देती है फिलिप बहुत ही अपसेट हो गया वो कहता है कि अगर एम्रोस जिंदा होता तो वेसे भी यह सब सारी चीज़े तुमारी होती उसे तुमारे लिए विल लिखनी चाहिए थी रेचल कहती कि एक्चुल में उसने एक विल लिखी थी पर कभी भी उस पर साइन नहीं किया फिलिप कहता है कि ऐसा क्यों रेचल ने कहा कि मैं प्रेगिनन्ट थी पर मुझे मिस्केरेज हो गया इस बात की वज़े से एम्रोज बहुत ही अफसेट हो गया था उसके बाद उसने मुझसे बात करना छोड़ दिया उसके तबियत और भी खराब हो गए और इसी वज़े से उसने कभी भी विल पर साइन नहीं किया फिलिप ने विल देखी जो एम्रोज की हैंड राइटिंग में थी उसने फिर डिसाइड कर लिया कि रेचल ये सब डिजर्व गरती है तो सारी प्रॉपर्टी उसे दे देगा लॉयर भी इंटेलिजेंट था उसने लिखा कि रेचल ने अगर फिर से शादी की तो सारी प्रॉपर्टी फिलिप को मिल जाएगी फिलिप को बता था कि रेचल अब तीसरी शादी नहीं करेगी ये विल उसने क्रियेट कर ली एक दिन रेचल से मिलने के लिए उसके पास रेचल रेचल और रेचल एक दूसरे के बहुत अच्छे फ्रेंट थे ये बहुत सारी बाते करते एक साथ टाइम स्वेंट करते ये सब बाते फिलिप को अच्छी नहीं लगी रेचल रात में आकर फिलिप को समझाती है कि हम दोनों बहुत दिनों बात मिले है हमें बहुत सारी बाते करनी है इसके बाद थोड़े दिन गुजर गया अब कल फिलिप 25 एस का होने वाला था वो अपने लॉयर के पास गया अपनी फैमिली की सारी जोलरी उसने ले ली रात में वो एक रोमियों की तरह खिड़की से चड़ कर रेचल के पास बोशता है सारी जोलरी उसने उसे दे दी वो कहता है कि अब मैं 20 यह का हो चुका हूँ अबने हातों से अबनी मदर का नेकलेस उसे पहना है उसने का कि अब मुझे पता चल जुका है यह मुझे में क्या कमी है मैं क्या चाहता हूँ यह दोनों करीब आ गए और इंटिमेट हो जाते है सुबा फिलिप रेचल को नई विल देकर यहां से चला जाता है बाद में उसे मिलने के लिए गया पर रेचल अपने लॉयर के बास गई हुई थी फिलिप उसका बहुत वेट करता है वापस आने के बाद रेचल गएती है कि इस विल में लिखा क्या है मुझे समझ मिने आ रहा था इसी को जानने के लिए में गई हुई थी फिलिप फिर उसे जल्दे जल्दे फुलो के गार्डन में लेकर आया यही पर वो उसके साथ इंटिमेट हो जाता है हम मुवी में देखते है कि रेचल हमेशा फिलिप को एक चाय देती है यह बहुत ही कडवी है पर उसके हेल्थ के लिए अच्छी थी इसी वज़े से फिलिप हमेशा इसे पी लेता है आज रात फिलिप की तवियत बहुत ही खराब हो गई थी उसका बड़े सेलिबरेट करने के लिए लॉयर और उसकी बेटी लुईस आए हुए थे यही डिनर पर फिलिप अनाउंस करता है कि वो रेजल से शादी करेगा इस बात से रेजल गुसा होगी रेजल फिर से अब तीसरी शादी नहीं करना चाहती थी उसने पूरी तरीके से फिलिप का प्रोबोजल ठुकरा दिया नेकसिन में हम देखते है कि कल रात के बारे में फिलिप और लुईस ये दोनों बात कर रहे थे फिलिप को बता है कि लुईस उसे लाइक करती है और फिलिप भी उसे लाइक करता है पर उसे लगता है कि शायद दोनों एक साथ रहे तो एक दुसरे को हेट करेंगे और वैसे भी वो रेचल से प्यार करता है वो फिर से उसे शादी के लिए पूछेगा लुइस कहती है कि जब तुमने विल बनाई नहीं थी तो तुम्हारे साथ थी जब उसे सारी प्रॉपर्ट वेगरा मिलगी तो अब तुम्हारे साथ वो शादी नहीं करना चाहती है इस बात से फिलिप डिस्टब हो जाता है वो घर आकर रेचल के साथ बात करना चाहता था पर रेचल के साथ एक छोटी लड़की है रेचल कहती है कि मैं अकेली पर जाती हूँ तो यह मुझे कमपनी रखेगी वो फिलिप के साथ अकेले में बात नहीं करना चाहती है इस सब की वज़े से फिलिप की तबियत और वी जादा खराब हो गई ऐसी हालत में रेचल उसका बहुत खैल रखती है बहुत दिनों तब वो अनकॉंशेस था और थोड़ी दिनों बाद वो फिर से ठीक हो गया एक दिन फिलिप जब एम्परोस की बुक्स देख रहा था तो एक बुक में लिखा था रेचल मुझे मारना चाहती है इसके बाद फिलिप फिर से रेचल पर शक करने लग गया एक दिन वो उसका पीछा करता है तो रेचल जाकर रेणार्डी से मिल रही थी इस बात को लेकर उसने उसे कंफरंट किया रेचल कहती कि वो सिर्फ मेरा एक दोस्त है पिसली बार तुम उस पर गुस्सा हो गये थे इसी वज़े से मैंने फिर से तुमें इसके बारे में नहीं बताया फिलिप कहता है कि उसे जाने के लिए को पर रेचल इस बात को मानने नहीं वाली थी वो कहती कि सारी प्रॉपर्टी मेरी है मुझे जो लगे हो में कर सकती हूँ इस बात पर फिलिप बहुत जादा गुस्सा हो गया उसने उसका गला पकड़ लिया था रेचल इस बात पर रोने लगके वो कहती है यही सारी चीज़े एमरोस के साथ भी होई थी यह फिर से नहीं जहर सकती हमेशा सारे आदमी उसे बान कर रखना जाते थे यह बात उसे पसंद नहीं अब वो फाइनली फ्री है हमने मुवे में देखा था कि रेचल ने एमरोस के सारे कपड़े लोग को दे दिये थे एक दिन एक आदमी फिलिप के पास आया एमरोस के शर्ट में एक नोट थी इन नोट फिलिप ने पड़ी इसमें लिखा है कि रेचल मुझे पॉईजन देखकर मार रही है जो टी मुझे उपिलाती है उसकी टी में पॉईजन है फिलिप जो भी शक रेचल पर करता था यह सारा कन्फरम हो क्या यह सब बात वो लुईस को बता कर उसकी हेल्प लेता है एक दिन लुईस फिलिप के पास आई हुई थी रेचल कहती है कि मैं होर्स राइडिंग के रहे जाना जाती हूँ उसके जाने के बाद फिलिप और लुईस सारे घर को ढूणते है उन्हें रेचल के खिलाब कुछ एविडन्स चाहिए था इन्हें एक लेटर मिला जो रेचल को बुला रहा था कि वो भी उसके साथ आकर इडली में रहे रेचल ने उसे अंसर दिया था कि वो फिलिप को इस तरीके से छोड़ कर नहीं जा सकती इसमें रेचल लिखता है कि अगर तुम चाहो तो उसे भी लेकर आ सकते हो इस लेटर की कन्वर्सेशन से इन्हें पता चला कि एक्चल में रेचल में रेचल के यह है रेचल और उसके बीच में कुछ भी नहीं था वो दोनों एक्चल में सिर्फ फ्रेंड्स थे यह पता चलने के बाद फिलिप को बहुत बच्टा हुआ यह रेचल पर उसने शक किया वो जल्दी से राइड करते करते रेचल के पास आ रहा था पर उसने देखा कि एक क्लिफ से नीचे गिरकर रेचल की डेथ हो चुकी है यह क्लिफ इतनी स्ट्रॉंग नहीं थी एक बार फिलिप भी यहां से नीचे गिरकर मरने वाला था रेचल को इसके बारे में पता नहीं था तो इसी वज़े से उसकी नीचे गिरकर डेथ होगी जो भी हुआ इसको लेकर फिलिप बहुत पच्चताता है रेचल हमेशा एम्रोस के साथ फित्फुल थी पर एम्रोस को ट्यूमर था इसी वज़े से सारी चीज़े वो इमेजिन कर रहा था इसके बाद मुवी में थोड़ा टाइम गुजर चुका है हम देखते हैं फिलिप और लुईस ने शादी कर लिया इनके दो बच्चे भी है ये दोनों एक साथ बहुत खुश थे फिलिप ने रेचल के साथ जिस तरीके से बिहेव किया इसको लेकर आज भी उपच्चताता है वो वंडर करता है क्यों जिस तरीके से है ऐसा रहे कर वो अपने बच्चों को कैसी खाएगा इसी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्सप्लेंशन चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बैल इन डुवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम वेज से मिलेंगे और एक नमुवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखे